हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आज के इस सत्र में आप सभी का। और जैसा कि स्क्रीन पर देखकर ही आप समझ गए होंगे कि आज के इस सत्र में हम केप्लर के नियम डिस्कस करने वाले हैं। जी हाँ, Kepler's law of planetary motion. और अंत तक इस वीडियो में हमारे साथ बने रहिएगा, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम केप्लर के नियम क्या है ये जानेंगे, साथ ही हम उससे रिलेटेड Derivation भी समझने वाले
रिलेटेड Derivation भी समझने वाले हैं सबसे आसान तरीके से। लेकिन फ्रेंड्स कहना चाहूँगी कि अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होता है तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आइए बिना डिले किए हुए स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन।
तो फ्रेंड्स, केप्लर ने थ्री लॉज दिए हैं, तीन नियम दिए हैं to explain the motion of a planet around the sun. ठीक है, सूर्य के चारों तरफ ग्रहों की गति की व्याख्या करने के लिए तीन नियम दिए केप्लर ने। तो देख लेते हैं क्या है वो तीन नियम। पहला नियम है जिसमें केप्लर ने ये बताया कि जो प्लैनेट है, ग्रह है, वो सूर्य के चारों तरफ एलिप्टिकल पाथ में ही चक्कर लगाता है, दीर्घवृत्तीय कक्षा में चक्कर लगाता है। ठीक है, each planet revolves around the sun in an elliptical orbit with the sun at one of its foci. ठीक है, प्रत्येक ग्रह सूर्य के चारों ओर दीर्घवृत्तीय कक्षा में गति करता है, जहां सूर्य इसके एक फोकस पर होता है। अब दीर्घवृत्त आप जानते होंगे सभी लोग। देखिए वृत्त तो सभी को पता है ना, सर्कल, सर्कल सभी लोग जानते हैं। इसको इस सर्कल में चाहे जिस पॉइंट पे आप लेंगे इसका रेडियस यानी त्रिज्या एक बराबर आएगी। ओके, लेकिन अगर इसी का शेप हम थोड़ा सा ऐसा क-, आप ये इमेजिन करिए कि ये ऊपर से और नीचे से इसको पकड़ के आप प्रेस कर दें, दबा दें, है ना। तो जब आप दबाएंगे तो ये त्रिज्या और ये वाली त्रिज्या छोटी हो जाएगी, इसके कंपैरिजन में ये साइड वाली त्रिज्याएं आपको बड़ी दिखेंगी। तो इसी सर्कल का शेप कुछ इस तरीके से आपको दिखने लग जाएगा, है ना। आप यहाँ पे देखिए कि ये त्रिज्या बड़ी और इधर की त्रिज्या छोटी हो जाएगी, ये त्रिज्या बड़ी, ठीक है। तो जो बड़ी वाली त्रिज्या आप देख रहे हैं, है ना, इसको अभी हम इस आज यहाँ पे ए से रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। और दूसरी वाली त्रिज्या आपको छोटी ये मिल रही है, ठीक है। एक साइड की त्रिज्या इसमें बड़ी है और दूसरी साइड की त्रिज्या छोटी है, ठीक है। जबकि सर्कल में क्या हो रहा था कि हर जगह इसकी त्रिज्या जो है वो आपको बराबर मिल रही थी, लेकिन जैसे ही आप इसका दीर्घवृत्त की तरफ जाते हैं तो एक त्रिज्या इसकी बड़ी हो जाती है, जिसको आप नाम देंगे सेमी मेजर एक्सिस। जो बड़ी वाली त्रिज्या है इसी को हम बोलेंगे सेमी मेजर एक्सिस, अर्ध प्रमुख अक्ष, ठीक है। और दूसरी त्रिज्या है जो छोटी वाली है, जिसको ये बी कहेंगे यहाँ पर हम, वो क्या होगी, सेमी माइनर एक्सिस। तो ये हो गया दीर्घवृत्त, ठीक है। और इस अब दीर्घवृत्त ये सर्कल हटा दे क्योंकि आप दीर्घवृत्त वृत्त समझ गए हैं। और जितने प्लैनेट्स हैं, ग्रह हैं, वो सूर्य के चारों तरफ एक इसी तरीके के पथ पर चक्कर लगाते हैं। इसको कहते हैं प्लैनेट की, ग्रह की कक्षा। यानी हर प्लैनेट सूर्य के चारों तरफ दीर्घवृत्तीय कक्षा में चक्कर लगाता है। अब सर्कल में सिर्फ एक सेंटर की हम बात करते हैं, केंद्र यहाँ पे होता है। यहाँ दीर्घवृत्त में हम दो फोकस की बात करते हैं। देखिए, एक फोकस इधर होगा और एक फोकस इधर होगा। तो इन दोनों में से किसी एक फोकस पे सन को कहा गया, ठीक है। यहाँ पर मान लीजिए आपका सन है, ये हो गया आपका सन, ठीक है। और प्लैनेट इस कक्षा में चक्कर लगाता रहता है, दीर्घवृत्तीय कक्षा में सूर्य के चारों तरफ प्लैनेट चक्कर लगाता है। यहाँ है आपका सन और इधर चक्कर लगा रहा है आपका प्लैनेट, ओके। तो जो दीर्घवृत्त है, जो एलिप्स है, उस एलिप्टिकल पाथ के दो में से किसी एक फोकस पर सन होगा और इस एलिप्टिकल पाथ पर प्लैनेट चक्कर लगाएगा। ये है फर्स्ट लॉ जो कि केपलर ने दिया था regarding the motion of the planet, ठीक है, अराउंड द सन। और इस लॉ को कहते हैं लॉ ऑफ ऑर्बिट, यानी कक्षाओं का नियम, ठीक है। तो लॉ ऑफ ऑर्बिट आप समझ के, एलिप्टिकल पाथ में ये भी बता दिया आपको कि ये आपका है सेमी मेजर एक्सिस, जिसे आज हम ए से रिप्रेजेंट करेंगे अभी आगे। अंत तक वीडियो में रहिएगा साथ में, क्योंकि अभी हम Kepler's लॉ से रिलेटेड जो प्रूफ हैं, जो डेरिवेशंस हैं, हम उनको भी सीखेंगे। और दूसरा वाला ये वाला जो है इसको कहेंगे सेमी माइनर एक्सिस, ठीक है। यहाँ एक चीज़ आपको और बता देते हैं कि जब सन, सन यहाँ पे है आपका, ठीक है, और प्लैनेट यहाँ रिवॉल्व कर रहा है इस तरीके से, जब प्लैनेट इस जगह पर पहुँचता है तो वो सन के सबसे ज़्यादा पास होता है, ठीक है।
लेकिन जब प्लैनेट इस जगह पर पहुँचता है तो वो सन से सबसे ज़्यादा दूर होगा। यानी एलिप्टिकल पाथ में जब प्लैनेट रिवॉल्व करेगा तो एक ऐसी पोजीशन आती है जहाँ प्लैनेट सन के सबसे ज़्यादा पास आ गया है, ठीक है। लेकिन जब दूसरी ऐसी पोजीशन है जहाँ सबसे ज़्यादा दूर हो गया है। अभी आपको जो मैं पूरा नोट्स देने वाली हूँ उसमें डायग्राम भी दिया है, जहाँ इस पॉइंट को हमने पी से रिप्रेजेंट किया है और जो सबसे ज़्यादा दूर वाला पॉइंट है उसे ए से रिप्रेजेंट किया है। पी से क्यों? क्योंकि जो पी वाला पॉइंट है उसको हम नाम देते हैं पेरीहेलियन, ठीक है, उसको हम नाम देते हैं पेरीहेलियन, ठीक, ये नाम दिया जाता है। जो सबसे पास का पॉइंट है सूर्य के, सूर्य के पास प्लैनेट का एलिप्स में, वो है पेरीहेलियन, ठीक है, इसलिए पी से रिप्रेजेंट कर दिया। और जो सबसे दूर वाला पॉइंट जिसे ए से रिप्रेजेंट किया गया है उसको नाम देंगे एफेलियन। ओके, तो ये आप समझ गए। ये तो था फर्स्ट लॉ जो कि दिया केपलर ने regarding the motion of the planet around the sun. अब इसी में आगे चलते हैं सेकेंड पॉइंट, ठीक है। आपने सीख लिया कि planet revolves around the sun in an elliptical orbit with the sun at one of its foci. अब जब इस एलिप्टिकल पाथ में सन रिवॉल्व, सन फोकस पर है और प्लैनेट रिवॉल्व कर रहा है, ठीक है, यहाँ पर एक फोकस पर सन है और प्लैनेट रिवॉल्व कर रहा है, ठीक है। तो जिस भी पोजीशन पर जहाँ पर भी आपका प्लैनेट पहुँचता है, मान लीजिए यहाँ पहुँच गया, ठीक है, ये है आपका प्लैनेट। अब प्लैनेट को सन से जोड़ने वाली ये रेखा है, ये जो लाइन, ये वाली लाइन जो प्लैनेट को सन से मिला रही है। जैसे जैसे प्लैनेट आपका मूव करेगा ये वाली लाइन भी आगे मूव कर जाएगी, ठीक है। मान लीजिए प्लैनेट पहली पी पोजीशन से पी डैश पोजीशन पर पहुँच गया, ठीक है, तो आपकी ये वाली लाइन भी यहाँ से यहाँ पहुँच जाएगी। और जब लाइन मूव करेगी जो प्लैनेट को सन से जोड़ रही है, तो ये कुछ एरिया कवर करती हुई चली जाएगी, है ना, ये वाला जो शेडेड एरिया है इसको कवर करती हुई चली जाएगी, ठीक है। अब P से P डैश पहुँचने में मान लीजिए इसको डेल्टा टी टाइम लगा, ओके, तो ये टाइम आप पूरे रिवॉल्यूशन में जो पूरा चक्कर लगा रहा है उसमें कहीं पर भी कैलकुलेट करें मान लीजिए हम अभी हम पेरीहेलियन की बात कर रहे, पेरीहेलियन साइड में थे, मतलब इस साइड से हम बात कर रहे थे, दूर है प्लैनेट आपका। लेकिन अगर एफिली, अब, अब अगर हम दूसरी तरफ, अभी हमने एफिलियन साइड बात किया है ना, जो सबसे दूर है, ए पॉइंट जिधर था, यहाँ ए पॉइंट था, हमने एफिलियन साइड बात किया है जहाँ प्लैनेट सबसे दूर है। मैंने पेरीहेलियन शायद बोल दिया बाई मिस्टेक, ये एफिलियन पॉइंट है, एफिलियन साइड आपका प्लैनेट है, सबसे दूर है, वहाँ पे हमने दिखा करके बात किया है। अगर आप इसे पेरीहेलियन साइड ले आते हैं, है ना, पेरीहेलियन यानी कि सबसे पास में, आप याद रखने के लिए ऐसे भी वर्ड को थोड़ा सा कनेक्शन दे सकते हैं। पेरीहेलियन यानी कि ये साइड जो पॉइंट था पेरीहेलियन साइड, पेरीहेलियन को पास से जोड़ लीजिएगा, एफिलियन अप साइड है ना, दूर साइड, तो एफिलियन दूर वाला पॉइंट, पेरीहेलियन यानी पास वाला पॉइंट। तो ऐसे आप कनेक्शन बना करके याद रख सकते हैं। तो पेरीहेलियन साइड जब आप लेकर के आएंगे प्लैनेट को, तो मान लीजिए इस पोजीशन को आप पी कहें, ये कहीं यहाँ पी डैश पे जब पहुंचेगा आकर के, जैसे हमने पॉइंट यहाँ लिया, अब उसी चीज़ को हम पेरीहेलियन साइड देख रहे हैं, और बिल्कुल डेल्टा टी टाइम में ही आप देखेंगे कि ये कितना डिस्टेंस कवर करता है। ठीक है, जितना टाइम आपने इधर दिया प्लेनेट को मूव करने का, उतना ही टाइम आप इधर भी इसको देंगे प्लेनेट को मूव करने का। और देखेंगे कि सन और प्लेनेट को जोड़ने वाली जो लाइन है वो कितना एरिया कवर करती है। तो फ्रेंड्स यहाँ आप क्या ऑब्जर्व करेंगे कि सेम टाइम इंटरवल में जितना टाइम हमने इसको इधर दिया उतना ही टाइम हमने इसको मूव करने के लिए इधर भी दिया। तो आप देखेंगे कि ये जो लाइन है जो सन और प्लेनेट को मिलाती है, वो लाइन कहीं पर भी, यानी पेरीहेलियन हो, एफिलियन हो या कोई और भी पॉइंट हो, कहीं पर भी है ना, चाहे यहाँ पे हो या यहाँ पे हो, कहीं पर हो, सेम टाइम इंटरवल में सेम एरिया कवर करती है। ठीक है, यानी अगर ये डेल्टा टी यहाँ टाइम दिया है और डेल्टा टी ही यहाँ टाइम दिया है, तो जितना एरिया आपका ये वाला होगा, ठीक है, थोड़ा कलर चेंज कर दूं जिससे आपको सही दिखाई पड़े, जितना एरिया आपका ये वाला है उतना ही एरिया आपका ये वाला भी होगा। ठीक है, समझ में आ गया इतना। यानी कि अगर हम कहें कि इस साइड हमारा एरिया डेल्टा ए है, डेल्टा ए यानी एरिया, तो ये भी एरिया डेल्टा ए ही होगा। ओके, अब डेल्टा ए दो कहीं पर भी हो सेम होगा, यानी समान समयांतराल में सूर्य और ग्रह को मिलाने वाली रेखा समान क्षेत्रफल कवर करेगी, समान क्षेत्रफल पार करेगी। ठीक है, तो डेल्टा ए सेम हो गया। अब अगर आप कह रहे हैं डेल्टा ए सेम हो जा रहा है तो इसका मतलब आप यहाँ क्या कह सकते हैं, यहाँ आप कह सकते हैं कि delta A upon delta T है ना, delta A upon delta T ये हर जगह सेम होगा। और जिस तरीके से आप, अ, वेलोसिटी निकालते हैं, वेलोसिटी का मतलब डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम है ना, तो delta S upon delta T या जो भी आप सिंबल यूज़ करते हो ऐसे लिखते हैं। तो जैसे आप वेलोसिटी निकालते हैं इसी तरह delta A upon delta T को यहाँ पे एरियल वेलोसिटी यानी कि क्षेत्रीय चाल कहा गया। तो आपने क्या देखा कि जब del, for same interval of time delta T, delta A is same everywhere, हर जगह, अ, समान समय अंतराल में समान क्षेत्रफल, अ, कवर करती है सूर्य और प्लैनेट को मिलाने वाली रेखा, ठीक है। तो आप क्या कहेंगे कि delta A upon delta T हर जगह सेम है, यानी कि प्लैनेट के लिए एरियल वेलोसिटी क्षेत्रीय चाल समान होगी। और इससे अभी हम लोग प्रूव भी करेंगे, क्योंकि कई बार एग्जाम में आपसे कहा जाता है कि केप्लर का लॉ लिखिए और उसे सिद्ध भी कीजिए, तो उसे हम लोग सिद्ध भी करेंगे। अभी आपको स्टेटमेंट याद करना है कि, अ, सु-, अ, सन के चारों तरफ, अ, आपका एलिप्टिकल पाथ में रिवॉल्व करता है प्लैनेट, ठीक है, दीर्घवृत्तीय कक्षा में रिवॉल्व करता है, गति करता है, और सन एक फोकस पे होगा। ये आपका लॉ ऑफ ऑर्बिट था, फर्स्ट लॉ ऑफ प्ल-, अ, केप्लर, ठीक है। दूसरे में हमने क्या कहा कि जब प्लैनेट रिवॉल्व करता है सन के चारों तरफ अपने एलिप्टिकल पाथ में, तो उस समय जो, अ, एरियल वेलोसिटी है, क्षेत्रीय चाल है, वो प्लैनेट के लिए सेम रहती है, कांस्टेंट बनी रहती है, ठीक है। तो इसे कहा जाएगा सेक-, केप्लर का सेकेंड लॉ, ठीक है, जिसको नाम दिया गया केप्लर का सेकेंड लॉ, दूसरा नियम था, जिसे हमने कहा लॉ ऑफ एरिया, ठीक है, लॉ ऑफ एरिया यानी क्षेत्र का नियम, या कहीं-कहीं इसको क्षेत्रीय चाल का नियम भी कहते हैं। लॉ ऑफ एरिया यानी क्षेत्र का नियम, या इसे क्षेत्रीय चाल का नियम, लॉ ऑफ एरियल वेलोसिटी, ठीक है। पहला था लॉ ऑफ ऑर्बिट, दूसरा है लॉ ऑफ एरिया या लॉ ऑफ एरियल वेलोसिटी, क्षेत्रीय चाल का नियम भी इसे कह देते हैं, ठीक है। The radius vector drawn from the sun to a planet sweeps out equal area in equal interval of time, ठीक है। It means the aerial velocity एरियल वेलोसिटी का क्या मतलब है? That is the area covered per unit time, है ना, delta A upon delta T of a planet around the sun is constant. सूर्य से ग्रह तक खींची गई त्रिज्या, है ना, जो सूर्य को, या आप सीधे से लिखिए, लिखिएगा सूर्य को ग्रह से मिलाने वाली रेखा, ठीक है, समान समयांतराल में समान क्षेत्रफल में घूमती है। इसका अर्थ है किसी ग्रह का क्षेत्रीय चाल अर्थात एकांक समय में आच्छादित क्षेत्रफल स्थिर रहता है, यानी delta A upon delta T हर जगह समान रहेगा। ठीक है, क्षेत्रीय चाल या सिंपल आप कह दीजिए कि ग्रह सूर्य के चारों तरफ दीर्घवृत्तीय कक्षा में ग्रह की क्षेत्रीय चाल स्थिर रहती है। ठीक है, अब केपलर का तीसरा नियम भी हम सीख लेते हैं और फिर हम आते हैं इसके Derivation पर। तो फ्रेंड्स, तीसरे नियम में हम क्या कहेंगे कि जब प्लैनेट एक एलिप्टिकल पाथ पर रिवॉल्व कर रहा है, सन इसके एक फोकस पर है, ठीक है, तो इसके चारों तरफ रिवॉल्व करने में एक चक्कर लगाने में जो उसको टाइम लगेगा उसको हम कहते हैं टाइम पीरियड, आवर्तकाल। ठीक है, सूर्य के चारों तरफ ग्रह चक्कर लगाने में एक चक्कर पूरा करने में जो समय लेता है, सूर्य के चारों तरफ ग्रह एक चक्कर पूरा करने में जो समय लेगा, time taken by the planet to complete one revolution, ठीक है, around the sun is the time period, जिसे कैपिटल टी से रिप्रेजेंट करते हैं। और फ्रेंड्स, इसके मोशन में, इसकी गति में ये ऑब्जर्व किया गया कि जो टी स्क्वायर है that is proportional to A cube, और ए मैंने बताया था आपको कि A is the semi major axis, ठीक है, सेमी मेजर एक्सिस है यानी अर्ध प्रमुख अक्ष है, जो हमने इसका त्रिज्या से भी आपको एक्सप्लेन किया था। और इसे आप यहाँ पे देखेंगे कि T square is proportional to A cube, semi major axis के तीसरी घात के अनुक्रमानुपाती होता है square of the time period, आवर्तकाल का वर्ग, ठीक है, T square proportional to A cube, okay. लेकिन यहाँ पर जब प्रूव करेंगे तो हम एक और अप्रॉक्सीमेशन भी लगाएँगे। फ्रेंड्स, ज़्यादातर प्लैनेट जिस कक्षा में रिवॉल्व करते हैं, जो इलिप्टिकल पाथ जिसमें वो रिवॉल्व करते हैं, उसमें सेमी मेजर और सेमी माइनर जो एक्सिस है यानी ए और बी है, इसका अंतर बहुत ज़्यादा नहीं होता है। यानी कि इलिप्टिसिटी तो होती है, दीर्घवृत्त तो ये होता है, लेकिन ए और बी का अंतर बहुत ज़्यादा नहीं होता है, तो ये लगभग सर्किल की तरह हो जाएगा। जैसे मैंने सर्किल से एलिप्स को एक्सप्लेन किया था, यानी ए और बी अगर बराबर हो जाए तो ये सर्किल बन जाता है, ठीक है। कुछ प्लैनेट्स हैं जैसे कि मरकरी जब बुध है तो बुध की इलिप्टिसिटी यानी उसमें ए और बी का अंतर सबसे ज़्यादा पाया जाता है, ठीक है। हर प्लैनेट का जो ऑर्बिट है वो अलग-अलग होता है, तो इनमें से जो कुछ प्लैनेट्स हैं जिसका इलिप्टिसिटी ज़्यादा होगी और कुछ प्लैनेट्स की बहुत कम होती है, बाकी उसके बीच की पाई जाती है। तो जैसे मरकरी में, बुध में इलिप्टिसिटी सबसे ज़्यादा पाई गई, लेकिन अदर प्लैनेट है जैसे वेनस है, शुक्र है, तो उसमें तो सबसे कम पाई गई, ठीक है, लगभग सर्कुलर ही हो जाता है। और बाकी उसके बीच के होते हैं, लेकिन वहाँ भी ए और बी का अंतर बहुत ज़्यादा नहीं होता। तो यहाँ कहने का मतलब ये है कि हम लगभग सर्किल भी मान लेते हैं कई जगहों पर जो प्लैनेट का ऑर्बिट है उसके लिए शेप, ठीक है। वैसे ये बेसिक शेप इलिप्टिकल ही होता है, लेकिन जब कोई चीज़ प्रूव करनी है तो हम चाहते हैं कि हमारा थोड़ा सा इजी हो जाए प्रोसेस, तो उसके लिए हम उसे लगभग सर्किल मान लेते हैं। यानी हम लगभग मान लेते हैं कि प्लैनेट जिस कक्षा में रिवॉल्व कर रहा है, जिस ऑर्बिट में रिवॉल्व कर रहा है, that is circular in shape, ठीक है। और उसके बेस पे हम प्रूव करेंगे। तो जब हम सर्कुलर मान लेते हैं तो जैसे अभी हमने कहा T square proportional to A cube, हमने कहा है ना, A is semi major axis. तो जब सर्किल मान लेंगे तो ए और बी लगभग बराबर यानी आर के बराबर हो जाएगा। उस केस में आप क्या कहेंगे, आप कहेंगे कि A is equal to B is equal to R, तब क्या हो जाएगा, T square proportional to R cube, यानी त्रिज्या के क्यूब के प्रोपोर्शनल हो जाएगा। तो इस तरीके से आप थर्ड लॉ को एक्सप्लेन भी कर सकते हैं। बेसिक है इसका T square proportional to A cube. तो केपलर का ती-, तो फ्रेंड्स केपलर का तीसरा नियम क्या हो जाएगा? केपलर का तीसरा नियम जिसे हम कहते हैं लॉ ऑफ पीरियड, है ना। केपलर का तीसरा नियम क्या है? केपलर का तीसरा नियम है लॉ ऑफ पीरियड्स, ठीक है। The square of the period of revolution, the square of the period of revolution of a planet around the sun is proportional to the cube of the semi-major axis of its elliptical orbit. Okay, किसी ग्रह का सूर्य के चारों ओर आवर्तकाल का वर्ग इसके दीर्घवृत्तीय कक्षा के अर्ध प्रमुख अक्ष के घन के अनुक्रमानुपाती होता है, जो आपने पढ़ा अभी T square proportional to A cube, है ना। और अगर ये जो इलिप्टिकल पाथ है इसको नियर अबाउट आप सर्कुलर कह देते हैं, तो इसी को आप लिख सकते हैं T square proportional to R cube. Okay, तो इस तरह से हम लोगों ने केपलर के तीनों लॉज देखे हैं। एक बार फास्ट रिवीजन पे चलते हैं और फटाफट आपको ये पूरा नोट्स भी दे मिल जाएगा इसी में। आ, तीन लॉज कौन से हैं केपलर के? पहला नियम आपने देखा केपलर का फर्स्ट लॉ था लॉ ऑफ ऑर्बिट, यानी कि प्लैनेट जो है वो इलिप्टिकल पाथ पर रिवॉल्व करता है, दीर्घवृत्तीय कक्षा में गति करता है और इस दीर्घवृत्त में जो दो फोकस होते हैं, दो फोकस में से एक फोकस पर सन होता है, ठीक है। प्लैनेट्स दीर्घवृत्तीय कक्षा में रिवॉल्व करेगा, दो फोकस में से किसी एक फोकस पर सन होगा। और कौन सा डायग्राम आप बनाएँगे इसके साथ, ये वाला आपको डायग्राम बनाना है। आप इसमें समझ पा रहे होंगे कि ये एस फोकस और ये एस डैश फोकस, दो फोकस हो गए, दो में से एक फोकस यानी एस पर आपने सन लिया है और इसके चारों तरफ इलिप्टिकल पाथ में आपका प्लैनेट रिवॉल्व कर रहा है। ये आप डायग्राम इसमें बना देंगे। फिर सेकेंड लॉ था लॉ ऑफ एरियल वेलोसिटी या लॉ ऑफ एरिया, ठीक है, जिसमें आपने क्या कहा कि जब प्लैनेट सन के चारों तरफ इलिप्टिकल पाथ पर रिवॉल्व करता है तो सन और प्लैनेट को मिलाने वाली जो रेखा है, जो लाइन सन और प्लैनेट को मिला रही है, वो इक्वल इंटरवल में, समान समय अंतराल में समान एरिया कवर करती है, ठीक है। यानी कि यहाँ आपने क्या कहा कि डेल्टा टी अगर सेम है तो डेल्टा ए यानी एरिया कवर्ड सेम होगा, यानी delta A upon delta T हर जगह कांस्टेंट रहेगा, यानी एरियल वेलोसिटी प्लैनेट के लिए कांस्टेंट रहती है। और थर्ड लॉ आपने क्या देखा फ्रेंड्स, हाँ सेकेंड लॉ के लिए जो आपने इमेज देना है वो कुछ इस तरीके का आप डायग्राम बना सकते हैं, ये भी देख लीजिए। सेकेंड लॉ में ये हम लोगों ने अभी डिस्कस भी किया था, आप समझ गए होंगे कि प्लैनेट किसी भी जगह हो अपने पाथ पर सन और प्लैनेट को मिलाने वाली जो रेखा है, ठीक है, सन और प्लैनेट को मिलाने वाली रेखा समान समयांतराल में समान एरिया कवर करती है। यानी अगर ये डेल्टा टी में कवर किया गया एरिया है, ये भी डेल्टा टी में कवर किया गया एरिया है, तो दोनों समान होगा, यानी ये भी डेल्टा ए है तो ये भी डेल्टा ए ही होगा, ये कहने का मतलब है। और देन आपने थर्ड लॉ देखा था, यानी लॉ ऑफ पीरियड, ठीक है, जिसमें आपने क्या देखा कि the square of the period of revolution of a planet around the sun is proportional to the cube of the semi-major axis of its elliptical orbit. किसी ग्रह का सूर्य के चारों ओर आवर्तकाल का वर्ग इसके दीर्घ वृत्तीय कक्षा के अर्ध प्रमुख अक्ष के घन के अनुक्रमानुपाती होता है। T square proportional to A cube, okay, T square proportional to A cube. आइए इसके प्रूफ पर चलते हैं।
सबसे पहले तो हम फर्स्ट लॉ और सेकेंड लॉ केप्लर का जो है उसको प्रूव करने की तरफ चलेंगे। फर्स्ट लॉ का बहुत डिटेल तो प्रूव नहीं करेंगे हम लोग, क्योंकि वो बहुत हायर लेवल का है कि शेप को हम कैसे इलिप्टिकल प्रूव करें। बेसिकली हम यहाँ सेकेंड लॉ ही प्रूव करेंगे, लेकिन कुछ पॉइंट्स हम फर्स्ट लॉ के बारे में भी डिस्कस करेंगे। हम बहुत हायर लेवल पर नहीं जा रहे हैं आज के डिस्कशन में। तो फ्रेंड्स, हमने क्या देखा कि एलिप्टिकल पाथ पर प्लैनेट रिवॉल्व करता है, ठीक है, सन इसके एक फोकस पर होता है, प्लैनेट को मिलाने वाली ये रेखा है, ये प्लैनेट हमारा कुछ इस डायरेक्शन में जा रहा है। अब प्लैनेट पर जो फोर्स लग रहा है वो सन की वजह से ग्रेविटेशनल फोर्स है, यानी ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन लगता है, और इसी फोर्स से जो ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन है इसी से उसको सेंट्रिपेटल फोर्स मिलता है और ये अपने पाथ पर रिवॉल्व कर पाता है, आप ऐसा कहेंगे यहाँ पर। तो ग्रेविटेशनल फोर्स कितना लगता है, ग्रेविटेशनल फोर्स की डेफिनेशन से आपको पता है F is equal to G M one M two divided by R square, ये होता है, ठीक है। तो यहाँ हम क्या लिखेंगे, हम इसे वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे, यानी यहाँ पे जो फोर्स लग रहा है उसको हम वेक्टर एफ वेक्टर फॉर्म में हम ले रहे हैं। फोर्स एक वेक्टर होता है, F is equal to G mass of the sun, हम इसे कह दें एम एस, एम वन की जगह mass of the planet M P divided by ये डिस्टेंस आर स्क्वायर होनी चाहिए। अगर हम इसको लिखें आर स्क्वायर तो यहाँ यूनिट वेक्टर आर डायरेक्शन के लिए, या अगर यूनिट वेक्टर को हम यूनिट वेक्टर ना लिख करके पूरा वेक्टर लिखें तो नीचे हमें यहाँ पर आर क्यूब कर देना होता है, ये वेक्टर फॉर्म में आप जानते हैं, ठीक है। ये हो गया कितना फोर्स लगेगा प्लैनेट पर due to sun, gravitational force है ये, ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन है ये। यहाँ एक और चीज़ बता देते हैं कि इसकी डायरेक्शन और एफ की डायरेक्शन चूँकि अपोजिट होती है, इसलिए यहाँ पर हम एक माइनस साइन भी, थोड़ा सा स्पेस हम बना लें यहीं पर लिखने के लिए, है ना। This is the force F, okay, is equal to minus G M S M P divided by R cube into vector R. Minus का क्या मतलब है, आर वेक्टर हमारा इस डायरेक्शन में होगा जो सन से प्लैनेट की ओर, और फोर्स किधर होगा, सन प्लैनेट को अपनी ओर अट्रैक्ट कर रहा है, यानी प्लैनेट पर लगने वाला फोर्स ड्यू टू सन। तो दो अपोजिट डायरेक्शन की बात की, इसलिए यहाँ पर माइनस साइन। अब अगर आपसे पूछे कि इस फोर्स की वजह से प्लैनेट पर कितना टॉर्क लग रहा है, बल आघूर्ण, इसी चैनल पर मैंने टॉर्क से रिलेटेड वीडियो दिया है, अगर उसमें कोई डाउट है तो आप उस वीडियो पर जाकर के देख सकते हैं। तो कितना टॉर्क लग रहा है फ्रेंड, तो tau is equal to R cross F, ठीक है, ये आप लिखेंगे। अब एफ जो अभी आपने नोट किया उसको वैल्यू दे दीजिए यहाँ पर, क्रॉस, ये क्रॉस प्रोडक्ट है, ठीक है, vector product of two vectors, cross product, okay. तो एफ की वैल्यू आपने लिखा minus G M S M P divided by R cube into vector R, ठीक है। ये मैग्नीट्यूड वाला पार्ट अलग लिख लें तो आपको क्या मिलेगा, ये आर क्रॉस आर, ठीक, यहाँ यूनिट वेक्टर मैंने बाई मिस्टेक कर दिया है, ये कंप्लीट वेक्टर है, अभी मैंने ऊपर एक्सप्लेन किया था, दिस इज वेक्टर आर, तो are, this are cross R, और आर क्रॉस आर आप जानते हैं कि R cross R, cross product का वीडियो भी है, उसमें देखिएगा उसी वेक्टर को उसी वेक्टर के साथ क्रॉस प्रोडक्ट जीरो आएगा, यानी ये वाला टर्म हो जाएगा जीरो। इसका मतलब क्या हुआ कि ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन जो लगा उस फोर्स के कारण प्लैनेट पर टॉर्क हो गया जीरो, यानी टॉर्क जब जीरो हो जाता है फ्रेंड्स तो एक रोटेशनल मोशन में आप रिलेशन पढ़ते हैं tau is equal to D L upon D T, है ना। एल क्या है, एंगुलर मोमेंटम, एल है आपका एंगुलर मोमेंटम, ठीक है, कोणीय संवेग, ओके। तो tau is equal to D L upon D T, ठीक है। जो लीनियर मोशन में रिलेशन होता है एक, F is equal to D P by D T, उसी के इक्विवेलेंट, उसी के तुल्य रोटेशनल मोशन में रिलेशन होता है tau is equal to D L upon D T, ठीक है। वो रिलेशन अगर हम यूज करते हैं प्लैनेट के लिए, और ये टाउ आपका जीरो है, ठीक है, टाउ आपका जीरो है, ठीक है, ये जीरो है तो D L upon D T is equal to zero हो जाएगा। और आप डिफ्रेंशिएशन से, अवकलन से जानते हैं कि किसी भी कांस्टेंट टर्म का डिफ्रेंशिएशन जीरो आता है। यहाँ D L upon D T zero होने का मतलब क्या है, दिस एल इज कांस्टेंट, है ना, यानी एंगुलर मोमेंटम प्लैनेट का कांस्टेंट हो जाएगा, ये स्थिर हो गया, ठीक है, एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट हो जाता है। मैग्नीट्यूड कांस्टेंट होने का, अब ये देखिए ये वेक्टर है, एल वेक्टर है, यहाँ हमने वेक्टर टर्म की बात की है, तो वेक्टर कांस्टेंट होने का मतलब क्या है कि it is constant in both for magnitude and direction, ना तो इसकी डायरेक्शन बदलेगी और ना ही इसकी मैग्नीट्यूड बदलेगा, ठीक है। Since the direction of L, अब एल की डायरेक्शन की बात करें तो फ्रेंड्स एल की डायरेक्शन क्या होगी, तो फ्रेंड्स यहाँ पे एल कांस्टेंट आ गया मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन दोनों में। अब एल जो एंगुलर मोमेंटम है उसको आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं L is equal to R cross P, है ना। और P क्या है, लीनियर मोमेंटम यानी m इंटू we, तो आप लिख सकते हैं R cross M V, है ना। M vector नहीं है, m को अलग लिख लें तो ये R cross V is equal to L, ठीक है। तो जो क्रॉस प्रोडक्ट आपने सीखा वहाँ से क्रॉस प्रोडक्ट से आप कह सकते हैं कि L की डायरेक्शन क्या होगी। चाहे आप स्क्रू रूल लगाइए या थंब रूल लगाइए, कोई भी रूल लगाइए जो उस पे आपने सीखा है। यहाँ मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्रॉस प्रोडक्ट का भी वीडियो शेयर कर दूंगी, दोबारा आप रिवाइज कर सकते हैं कि इस L की डायरेक्शन R और P जिस प्लेन पे होंगे, है ना, जिस सतह पर R और V होंगे, R cross V करने से L आ रहा है, तो R और V जिस प्लेन पर होंगे उससे परपेंडिकुलर, उससे लंबवत L की डायरेक्शन होगी, ठीक है। और साथ ही हमने ये भी देखा कि जो प्लैनेट मूव कर रहा है, एक तो ये पॉइंट आपको याद रखना है यहाँ पर कि L की डायरेक्शन R और V जिस प्लेन पर हैं उससे परपेंडिकुलर होगा, ये आप जानते हैं, ठीक है। L कांस्टेंट हो गया, L आपका कांस्टेंट है, R और L की डायरेक्शन R और V जिस प्लेन पर हैं उस प्लेन से परपेंडिकुलर होगा, ठीक है। पॉइंट्स जो हम लोगों ने प्रूव किया, कहाँ तक पहुंचे, L कांस्टेंट हो गया, ये आपने नोट कर लिया, इसे भूलना नहीं है क्योंकि L कांस्टेंट तक हम इसे लेने वाले हैं केपलर के सेकेंड लॉ को प्रूव करने में, ठीक है। तो ये आप नोट करके रखिए, यहाँ आप पहुंच गए। अभी हम थोड़ा सा फर्स्ट लॉ यहाँ डिस्कस करेंगे, फिर यहीं से सेकेंड लॉ के प्रूफ को भी कंटिन्यू करेंगे। तो L is equal to R cross P से हमने प्रूव किया कि इस L की डायरेक्शन क्या होगी, L उस प्लेन के परपेंडिकुलर होगा जिस प्लेन में R और V हैं। साथ ही जो हम लोगों ने स्टार्टिंग में बात की कि प्लैनेट पर कौन सा फोर्स लग रहा है जिसकी वजह से वो अपने पाथ पे रिवॉल्व कर रहा है, तो वो है ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन बाय सन, ठीक है। और सन का ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन के बारे में आप आ, कह सकते हैं कि जिस फोर्स के अंडर, जिस सेंट्रल फोर्स के अंडर प्लैनेट मूव कर रहा है, गति कर रहा है, ठीक है, वो कैसा फोर्स है, the action of that force, है ना, कैसा होगा, वो फोर्स वेरी करता है as the square of the distance, ठीक है, स्क्वायर ऑफ डिस्टेंस पर डिपेंड करता है, inversely proportional to the square of the distance between the planet and the sun. जैसे अभी हम लोगों ने क्या लिखा था कि F is equal to G M one M two divided by R square, है ना। तो ये फोर्स जो कि प्लैनेट पर लगेगा सन की वजह से, जहाँ पे हमने एम वन को एम एस और एम टू को एम पी लिखा था। तो ये कैसे वेरी करता है? It depends on the square of the distance between the planet and the sun. It is inversely proportional to the square of the distance between the planet and the sun. ठीक है, तो जब ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल फोर्स पर डिपेंड कर रहा है, आर के स्क्वायर पर डिपेंड कर रहा है, तो इन कंडीशंस को लेकर के ये प्रूव किया जा सकता है कि एल कांस्टेंट है, एल की डायरेक्शन आर और वी के प्लेन से परपेंडिकुलर है, और जो प्लैनेट पर फोर्स लग रहा है वो प्लैनेट और सन को जो जोड़ने वाली लाइन है उसके उस डिस्टेंस के स्क्वायर पर डिपेंड करती है। ठीक है, तो इन तीन पॉइंट्स को लेकर के प्रूव किया जा सकता है कि प्लैनेट जिस पाथ पर मो-, मोशन करेगा वो पाथ इलिप्टिकल होगा। और यही है फर्स्ट लॉ कि प्लैनेट सन के चारों तरफ इलिप्टिकल पाथ पर दीर्घवृत्तीय कक्षा पर गति करता है। ठीक है, आप यहाँ पे अभी आज हम सिर्फ यही कहेंगे कि ये प्रूव किया जा सकता है, हम उसे प्रूव नहीं कर रहे हैं, हम सेकेंड लॉ को बेसिकली प्रूव करेंगे। क्योंकि ये वाला प्रूफ थोड़ा, जो कक्षा का प्रूव करना वो थोड़ा हायर लेवल का है, वो हम यहाँ पे अभी नहीं लेंगे। तो हम सेकेंड लॉ पे अब आ जाते हैं। हमने कहा था आपको कि यहाँ तक प्रूफ आपको जो आपने नोट किया मेरे साथ कि हम एल को कांस्टेंट प्रूव कर चुके हैं, तो एल आपका कांस्टेंट हो गया, tau is equal to D L upon D T, tau zero हो गया तो D L upon D T constant हो गया, आपने नोट भी कर लिया होगा। अब इससे आगे हम चलते हैं कि सेकेंड लॉ को हम कैसे प्रूव करेंगे। तो फ्रेंड्स हमने क्या देखा, tau is equal to D L upon D T, चूँकि टाउ ज़ीरो हो गया आपका, ठीक है, टाउ इज ज़ीरो, तो एल इज हो गया constant, L is equal to constant, tau zero हो गया यानी कि मोमेंट ऑफ फोर्स ज़ीरो हो गया, तो एल आपका कांस्टेंट हो जाता है। ठीक है, अब एल को कांस्टेंट हमने प्रूव कर दिया। अब आते हैं कि प्लैनेट जो है एलिप्टिकल पाथ पर मोशन कर रहा था, जिसपे, जिसपे सन एक फोकस पर था। ठीक है, यहाँ कहीं आपका सन था। अब इससे ये प्लैनेट को मिलाने वाली रेखा हो गई। पी पॉइंट पे आपका प्लैनेट था, पी से कहाँ तक पहुँच गया, पी डैश तक पहुँच जाता है। ओके, जब पी डैश पर ये चला गया, पी से पी डैश पर चला गया, ये आपका सन है, पी से पी डैश पर प्लैनेट चला गया, तो यहाँ तक जाने में उसने जो एरिया कवर किया डेल्टा ए, वो हम triangle S S P P dash, इस ट्राइंगल से हम उस एरिया को रिप्रेजेंट करेंगे। अगर इस ट्राइंगल का एरिया निकालने के लिए कहा जाए फ्रेंड्स, हम वेक्टर एरिया की ही बात करेंगे, तो एरिया क्या आएगा हमारा, delta A is equal to one by two vector R cross vector P P dash. Okay, ये वेक्टर हम लेंगे। कैसे? बिल्कुल वैसे ही याद रखिएगा, एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है, one by two base into height, है ना, ये आपको बेसिक फॉर्मूला याद है। तो यहाँ पे ये ट्रायंगल ही आप मान लीजिए, इसको लगभग ट्रायंगल मानिए आप या जो भी मानिए, इसको आप बेस कह दीजिए, इमेजिन करिए, है ना। ये एंगल बहुत छोटा हम एंगल लेंगे तो आप इसको बेस इमेजिन करिए और ये देखिए आर हो गया आपका, तो one by two R cross P P dash, है ना, is equal to area vector A. One by two base into height आपको याद रहेगा, उससे one by two R cross P P dash भी आपको याद रहेगा। वन बाई टू ये हो गया आपका आर, वेक्टर आर हो जाएगा ये, और ये है आपका पी पी डैश, ठीक है, वेक्टर पी पी डैश, तो one by two P P dash, ठीक है, one by two R cross P P dash, ये हो गया एरिया, ठीक है। अब पी पी डैश क्या है, इस पाथ पर प्लैनेट कितना डिस्प्लेसमेंट दे रहा है, और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, वेलोसिटी इनटू टाइम इंटरवल, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट पी पी डैश को हम लिख सकते हैं velocity into time interval, one by two R cross V velocity vector into delta T, ठीक है, one by two R cross V into delta T. अब आर क्रॉस वी से हम क्या निकाल सकते हैं, अभी थोड़ी देर पहले भी हम लोगों ने निकाला था कि, आ, उस लीनियर मोमेंटम से हम इसको रिलेट कर सकते हैं, ठीक है। आर क्रॉस वी को हम क्या लिख सकते हैं, इसको ऐसे करिए वन बाई टू नीचे एम एक लिख देते हैं, तो एक एम हम ऊपर भी लिख देंगे इंटू डेल्टा टी, है ना, यहाँ एम लिखा और यहाँ एम लिखा, ओके। अब ये एम वी क्या हो गया, पी बन गया, लीनियर मोमेंटम, यानी कि हम लिख सकते हैं इसको one by two M R cross P delta T, ठीक है। आर क्रॉस पी ये क्या हो गया, angular momentum, L is equal to होता है आर क्रॉस पी, है ना। आप जानते हैं angular momentum L is equal to होता है आर क्रॉस पी, है ना। तो इसकी जगह हम एल लिख सकते हैं, यानी कि हमें क्या मिलेगा, जो एरिया कवर्ड है, है ना, जो एरिया कवर्ड हम ले रहे थे इससे पहले, अभी हम लोगों ने क्या लिया, एरिया कवर्ड, ठीक है। यहाँ देखिए डेल्टा ए, ये हमारा था डेल्टा ए, जिसे हम लोगों ने अभी यहाँ पे निकाला, कहाँ तक पहुँच गए हम, यहाँ तक पहुँच गए। ये हमारा आ गया one by two M R cross P delta T. R cross P की जगह अब हम ये एल लिखने जा रहे हैं, ठीक है। तो हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा डेल्टा ए यानी area covered is equal to, in vector notation, vector form में लिखा one by two M एल है ना, एल जो आपका एंगुलर मोमेंटम है इनटू डेल्टा टी। अब डेल्टा टी से दोनों तरफ डिवाइड कर दीजिए तो लेफ्ट साइड में आपको delta A upon delta T मिल जाएगा, दूसरी साइड बनेगा L upon two M delta T upon delta T, delta T delta T cancel हो जाएगा और एरियल वेलोसिटी जो है क्षेत्रीय चाल प्लेनेट की delta A upon delta T is equal to L upon two M. अब मास तो कांस्टेंट हम लेंगे और एल हम कांस्टेंट प्रूव कर चुके हैं, टू फिक्स नंबर है, यानी ये क्या हो जाएगा प्लेनेट के लिए कांस्टेंट, ठीक है। और यही हमें बताना था। सेकेंड लॉ जो केपलर का है वो क्या कहता है कि प्लेनेट की एरियल वेलोसिटी यानी क्षेत्रीय चाल स्थिर रहती है। आइए थर्ड लॉ को प्रूव कर देते हैं। तो केपलर का थर्ड लॉ हम लोगों ने अभी क्या देखा था, T square proportional to A cube. और अगर हम कहते हैं कि लगभग सर्कुलर पाथ है तो हमने क्या लिखा था, T square proportional to R cube, ठीक है। तो हम अब आज यहाँ इसको प्रूव करेंगे, ठीक है, T square proportional to R cube हम प्रूव करेंगे। और हम लोगों ने क्या देखा कि जब प्लैनेट रिवॉल्व करता है अराउंड द सन, और हम लग, आज अभी इस समय हम क्या कह रहे हैं, लगभग सर्कुलर, ठीक है। क्यों? क्योंकि सर्कुलर मोशन आप पढ़ चुके हैं, आपको सारी चीज़ें पता है सर्कुलर मोशन के बारे में, तो इसे प्रूव करना आसान है। जब सर्कुलर मोशन में, अ, प्लैनेट चल रहा है तो उस पर एक सेंट्रिपेटल फोर्स लगता है जो सन का ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन है उसकी वजह से, और ये जो, अ, ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन है, गुरुत्वीय आकर्षण जो लग रहा है, गुरुत्वाकर्षण बल जो लग रहा है, उसी से प्लैनेट को मिलता है सेंट्रीपिटल फोर्स, है ना, अभिकेंद्र बल। अभिकेंद्र बल कितना होता है, M V square upon R के बराबर, है ना। तो ये अभिकेंद्र बल सेंट्रीपिटल फोर्स किससे मिलता है, उस ग्रेविटेशनल फोर्स से जो सन लगा रहा है प्लैनेट के ऊपर। और ग्रेविटेशनल फोर्स कितना होता है, ग्रेविटेशनल फोर्स की जो डेफिनेशन है उससे आप लिख सकते हैं G M one M two, है ना, यहाँ पे एम एस एम पी कह दें, divided by R square. R sun और प्लैनेट को मिलाने वाला रेडियस है, त्रिज्या है, ओके। तो यहाँ पर जो सेंट्रीपिटल फोर्स है, रिक्वायर्ड सेंट्रीपिटल फोर्स, आवश्यक अभिकेंद्र बल, वो इस गुरुत्वाकर्षण बल के बराबर हो जाना चाहिए। ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन और रिक्वायर्ड सेंट्रीपिटल फोर्स बराबर होगा तभी प्लैनेट आपका बैलेंस होकर के अपने ऑर्बिट में रिवॉल्व करेगा, है ना। उसे रेगुलर बैलेंस्ड ही रिवॉल्व करना चाहिए। तो ये फोर्स इसके बराबर होना चाहिए, न कम न ज़्यादा, ठीक है। ज़्यादा होगा तो भी रिवॉल्व नहीं कर पाएगा, कम होगा तो भी रिवॉल्व नहीं कर पाएगा। तो और चूंकि बैलेंस रिवॉल्व कर रहा है तो हम इन दोनों फोर्स को बराबर रख लें जरा सा।
यानी इस केस में हम क्या कहेंगे, हम कहेंगे M V square upon R is equal to G M S M P, mass of the sun, mass of the planet divided by R square. ठीक है, यहाँ हमने सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात की है क्योंकि हमें मैग्नीट्यूड की ज़रूरत है, हमें वेक्टर नोटेशन पे जाने की ज़रूरत नहीं है। इस आर से ये स्क्वायर वाला कैंसिल हो जाएगा और, अ, यहाँ पे मैंने सिर्फ एम लिखा है, ये एक्चुअली किसके मोशन के लिए है, सेंट्रिपेटल फोर्स। यहीं से बता दूं ऊपर से कि जब हम यहाँ पर प्लैनेट के लिए एम पी मास यूज़ कर रहे हैं फ्रेंड्स, तो हमें यहाँ पर भी इस मास को एम पी लेना चाहिए क्योंकि ये किसके, किसका मोशन है, प्लैनेट का। ठीक है, प्लैनेट मोशन कर रहा है तो हमें प्लैनेट का मास लेना चाहिए क्योंकि प्लैनेट के लिए रिक्वायर्ड सेंट्रिपेटल फोर्स है। जो, अ, आपका जो, अ, ग्रह है उसके लिए आवश्यक अभिकेंद्र बल की हम बात कर रहे हैं, तो हम इस मास को एम ना लिख के एम पी लिखेंगे। ओके, यहाँ पर भी हम इस मास को, चूंकि प्लैनेट का मोशन हम स्टडी कर रहे हैं फ्रेंड्स, तो प्लैनेट मूव कर रहा है तो मास भी उसी प्लैनेट का, रिक्वायर्ड सेंट्रिपेटल फोर्स प्लैनेट के लिए। अब इस एम पी से ये एम पी कैंसिल हो जाएगा तो स्क्वायर ऑफ द वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, वी स्क्वायर यहाँ से आप निकालेंगे, वी स्क्वायर आ जाएगा आपका G mass of the sun divided by R. ठीक है, ये आ गया आपका। अब अगर हम वेलोसिटी निकालना चाहें, प्लैनेट, अ, इलिप्टिकल पाथ पे चल रहा है, यहाँ स्पीड है, हम वेक्टर की बात नहीं कर रहे हैं, तो ये स्पीड है और स्पीड यानी चाल बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम, है ना। स्पीड इज इक्वल टू होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। और यहाँ हम लगभग सर्कुलर पाथ की बात कर रहे हैं तो हम, अ, एक चक्कर पूरा लगाने में जो टाइम पीरियड लगा वो टी है और एक चक्कर में चली गई डिस्टेंस कितनी है, सरकमफेरेंस, इसकी परिधि है ना। तो speed is equal to distance upon time से पूरा चक्कर लगाने में टाइम है टी और पूरा चक्कर लगाने में चली गई डिस्टेंस परिधि टू पाई आर, तो स्पीड क्या हो जाएगा, two pi R upon T. ठीक है, two pi R upon T, ये स्पीड हो गई। अब इस स्पीड को, ये जो यहाँ पे वैल्यू आई है यहाँ पे हम सब्स्टिट्यूट करेंगे वी स्क्वायर की जगह पर सब्स्टिट्यूट करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारे पास, हमें मिल जाएगा यहाँ पर जो v की वैल्यू आई two pi R divided by T का whole square is equal to G M S divided by R. ठीक है, इसको सॉल्व करें जरा सा और हम टी स्क्वायर निकाल लें, है ना। सॉल्व करने से हमें क्या मिलेगा, four pi square R square upon T square is equal to G M upon R. ठीक है, तो यहाँ से T square is equal to क्या आ जाएगा, टी स्क्वायर आपका आ जाएगा
T square is equal to four pi square divided by G M S mass of the sun into R cube. तो बाकी टर्म तो कांस्टेंट आ रहे हैं, तो यहाँ कॉन्स्ट इसको प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट मान के आप लिख सकते हैं T square proportional to R cube, और यही हमें केपलर के थर्ड लॉ के लिए प्रूव करना था।
तो आज की इस वीडियो में इतना ही। अंत तक इस वीडियो में हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. आगे की जानकारी के लिए आगे के videos में हमारे साथ बने रहिएगा।